इस आज की वीडियो का हमारा question है without adding find the sum यानि कि बिना add किये इसका sum find करना है हमें तो कैसे करेंगे हम बिना add किये अब यहाँ बीच में हमारा add का sign दे रखाया है और फिर भी हमें add के add करके इसे हमें find करना है इसका sum कितना होगा तो guys इसके लिए एक general formula में यूज़ करना होगा क्या है general formula general formula है हमारा sum of first n odd number ठीक है first add odd number क्या होता है n odd number is equal to होता है हमारा n square यानि कि अगर हम first n odd number को add करेंगे तो होता है हमारा n square तो यहाँ हमारे कितने odd number दे रखे यह basically सारे क्या है हमारे odds number है तो जो हमारे first start होता है first odd number हमारा 1 होता है फिर 2 3 होता है फिर 5 होता है फिर 7 होता है फिर 9 होता है यानि कि 5 हमारे odd number है तो first 5 odd number का हमारा sum कितना होगा 5 का square और इस 5 का square को क्या होगा हमारा 25 यानि कि हमने बिना add किये इसका answer find कर दिया अगर आप यह verify करेंगे तो verify भी कर सकते है 1 3 होता है 4 4 5 होता है 9 9 7 होता है 16 16 और 9 होता हमारा 25 यानि कि इसका एक direct formula है हमारा कि sum मो first add first an odd number is equal to तो हमारा n square which is यान हो जाका इतने 5 odd number है यान 5 है तो 5 plus square is equal to 25 तो that's how you can find it if you have any doubt you can ask me in comment section see you in the next video till then bye bye